नमस्का सर्फ एक और नहीं वीडियो में आप सभी का फिर से स्वागत है जो कि आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आज की हैं एक बने भी मकान की जानकारी लेकर तो इस मकान की पूरी जानकारी आपको हम इस चोटी सी वीडियो के माधिम से आपको देने वाले हैं कि आपता आपकी लोकेशन के ही पास ये मकान बिकाओ हो और ये मकान काफी सस्ताव को देखने को मिलेगा और इस मकान के अंदर आपको ना विवाद ना ललाई जगड़े या किसी आने चीज़ को यहां पे आपको बिल्कुल ही सामना नहीं करना पड़ेगा तो चलिए इस मकान के बारे में हम आपको सबसे पहले जानकारी देंगे कि इस मकान के अंदर आपको कौन कौन सी सुभी धाएं देखने को मिल जाएगी तो यहां पे जो आपको दिखागी है यह आपको जीने देखने को मिल जाएगी और यह जीने काफी अच्छी कंडीशन के साथ आपको यहाँ पे जीने देखने को मिल जाते हैं यहाँ पे जो आपको दिखा गया यह आपको बेडरूम मिल जाता है और यह आपको उपर की फार सेलिंग देखने को मिल जाती है और ये फार सेलिंग काफी अच्छी कंडिशन के साथ आपको यहाँ पे फार सेलिंग देखने को मिल जाती है यहाँ पे जो आपको दिखा गया है यह भी आपको लैटरीन ही देखने को मिल जाएगा और यह Latte Line का फैर ज्र alors iota के साम और यह दर्वàiजा काफ़ी अच्छ छी कंडिशन के साथ यहां पर आपको यह रीधर में वेडरीं के लिएव निअ को जानी कि उपर के ऊफार RS इंग टूटल वेडरूम की बात कर ले तो यहां पर आपको पांच बेडरूम मिल जाते हैं प्रस लैडरीन बाथरूम ये सारा कुछ आपको यहां पर देखने को मिल जाते हैं किचन एक बार फिस से हम आपको दिखा देते हैं जो यहां पर आपको दिखा देते हैं जो यहां पर आपको किचन देखी सकते हैं किचन काफी अच अच्छी कंडिशन के साथ आपको यहां पे फार सेलिंग देखने को मिल जाती है यहां पे जो आपको दिखागी है यह आपको गाड़ी खड़ी करने की सुविधा देखने को मिल जाएगी और यह गाड़ी खड़ी करने की सुविधा काफी अच्छी कंडिशन के साथ आपको यहां पे देखने को मिल जाता है यहां पे जो आपको दिखा गया है यह भी आपको बेडरूम ही देखने को मिल जाएगा और यह बेडरूम काफ़ी अच्छी कंडीशन के साथ आपको यहां पे देखने को मिलेगा मार्केट की जनकारी हम आपको दे देते हैं मार्केट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा तो चलिए मकान के बारे में हम आपको जानकारी दे देते हैं यह जो बना हो मकान आपको दिखा गया है यह मकान आपको पूरे 15 सब वर्ग फिड में आपको यह मकान देखने को मिल जाता है मकान के अंदर की बात कर लेते हैं तो इस मकान के अंदर आपको लाटरी, बाथरूम, ड्राइंगे रिया हाल, गाड़ी खड़ी करने की सुभी धाएं यह सारा कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा बात कर लेते हैं फ्रन्ट साइड में रास्ते की तो यहाँ पे आपको 20 फिट का रास्ता इस मकान के जैष्ट साइड से आपको देखने को मिल जाता है यानि आपके पास अगर आपको बड़ा वाहन है तब भी आप यहाँ तक बहुत हासानी से ला सकते हैं मार्केट के जानकारी हम आपको दे देते हैं जो आपको यहाँ से मार्केट मिलेगा तो यह मार्केट लगभग आपको दो किलो मीटर की दूर उप चलके आपको मिलेगा बात कर लेते हैं पेट्रोल पंप की तो यहां पे आपको पेट्रोल पंप भी देखने को मिल जाएगा जो कि मेन हाईबे पे ही पेट्रोल पंप आपको देखने को मिलेगा मालिक का हम आपको नाम बदे देते हैं ये आपको सुभम सिनहा के नाम से आपको ये मकान देखने को मिल जाता है मालिक की काश्ट की बात कर लेते हैं तो इस मालिक की काश है यस्ति की है तो अगर आप यस्ति वाले मकान को खरीदना चाहते हैं तो खरी सकते हैं इस मकान के अंदर आपको बहुत सारी सुधाएं और ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाती हैं बात कर लेते हैं प्रजेंट टाइम आपको पानी कहां से प्राप्त हो रहा है इसकी भी जानकारी हम आपको दे देते हैं प्रजिन्ट टाइम जो आपको पानी मिलेगा ये पाईप लाइम के थुरू आपको यहाँ पे पानी देखने को मिल जाता है जो कि आपको पानी तीन टाइम आएगा सुबा दुपार साम को आपको यहाँ पे पानी प्राप्ट हो जाता है अगर आप यहाँ पे अपना परसनल एक समर्सेविल या बोर्वल या आरो लगाना चाहते हैं तो लगबाग आपको सारहे चार सो फुट पे आपको यहाँ का वाटर लेविल देखने को मिल जाता है अगर आप यहाँ पे समर्सेबिल या बोर्विल या पाने से अन्रिलेटर चीज़ आप यहाँ पे लगाने की सोच रहें तो आप लगा सकते हैं मकान के किमत एक बार फिस्द से हम आपको बता देते हैं ये बना हो मकान आपको मिलेगा सिर्फ और सिर्फ बारा लाक रुपे में इस मकान को आप पच्छस कर सकते ही तो ये मकान आपके लिए काफी अच्छा लगा हुआ है तो अगर आप इसे खरीना चाहते हैं खरी सकते हैं और ये मकान आपको मिलेगा सिर्फ बारा लाक रुपे म लोकेशन हम आपको इस मकान का दे देते हैं ये मकान आपको किस सहर में देखने को मिलेगा तो इसकी भी जानकारी हम आपको दे देते हैं जिले की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर जो जिला लगता है ये बारा बंकी जिला है और ये खास बारा बंकी जिले में ही ये मकान देखने को मिल जाता है यहाँ पे जो आप रेलवाइ स्टेशन मिलेगा बारा बंकी में और यहाँ पे ज़िश्ट साइड से यानि की रेलवाइ स्टेशन के पीछे आपको ये मकान देखने को मिल जाता है जो कोई railway station के पीछे ही ये मकान देखने को मिल जाता है तो अगर आप इसे खरीदना चाहते हैं तो खरी सकते हैं मकान काफी अच्छी condition का है और state की जानकारी हम आपको दे देते हैं तो state यहाँ पर जो लगता है ये वो तर्फ देश है तो अगर आप इसC location का छोड़ कर किसी दूसरे location पे बने हैं मकान को खरीदना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे आपको एक comment box दिखाई दे रहा होगा इसमें आप मुझे से comment करके बता सकते हैं कि आप कहाँ पे मकान खरीदना चाहते हैं किस की मन में खरीदना चाहते हैं यह सारी डीटेल आप मुझसे कमेंट करके बता सकते हैं जो कि मैं वहां के जो प्राप आपट्री डिल रहूंगे वहां से संपर्क करूँगा वहां की वीडियो आपको हमारे चनल पे देखने को मिल जाती है तो अगर आप इस मकान को खरीना चाहते हैं और इस मकान के मालिक का कांटेक्ट नमबर पर आपको चाहते हैं तो वीडियो के निचे आपको एक कमेंट बाक्स दिखाए दे रहा होगा इसमें आप उससे कमेंट करके बता सकते हैं और मालिक के मोबाल नमबर के लिए आपको चले जाना वीडियो की डिस्क्रिप्शन बाक्स में यहाँ पे आपको छोटी से लिंक को मिल जाएगी उस लिंक के पहजासे आप टेस्ट करेंगे तो इस मकान की पूरी इन्फार्मेशन आपको लिखी हुए देखन को मिलेगी और यहें पे आपको मालिक का मोबाल नमबर मिल जाएगा अधिक जानकारी के लिए आप मालिक के पास काल कर सकते हैं और इस बने हमकान को खरीच सकते हैं तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छे लगी हो और वीडियो पसंद आई हो तो पिलीज हमारे चनल को सब्सक्राइब करना ना भूले आपको हमारे चनल पर मिलेंगे बहुत ही कम काम कीमन में बने होे मकानों की जानकारी सब से पहले तो अगर आप भी हमारे यूटूब चनल के माद्धम से अपने जमीन या फिर अपने मकान को आप बेचना चाहते हैं तो वीडियो की नीचे आपको एक कमेंट बाक्स दिखाय दे रहा होगा इसमें मुझे से कमेंट करके बता सकते हैं कि आप कहां पर मकान खरीना चाहते हैं किस की मन में खरीना चाहते हैं और किस लोकेशन पर खरीना चाहते हैं यह सारी डिटेल आप मुझसे कमेंट कर सकते हैं तो कि मैं वहां के जो प्रापरेटी डिल होंगे वहां से समपर करूँगा वहां की वीडियो आपको हमारे चनल पर देखने को मिल जाएगी अगर आप बेजना भी चाहते हैं तब भी आप मुझसे कमेंट कर सकते हैं तो हमें दीजी जाज़त और लोकेशन के साथ क्योंकि नी कल फिर मुलाकात होगी बाई बाई